हेलो स्टूडेंट्स, o level के आईओटी पेपर के प्रैक्टिकल क्लास का ये नौवां video है और इस video में हम buzzer के बारे में जानेंगे। Buzzer क्या होता है, buzzer को कैसे आप Arduino के साथ use करेंगे, buzzer से related हम सारी चीज़ें इस video में अच्छे से समझेंगे और उसको अच्छे से उपयोग करना भी जानेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्लास को। Buzzer से related practical exam में क्वेश्चंस आते हैं, तो इस video को आप अंत तक जरूर देखिएगा। ठीक है, तो buzzer क्या है ये पहले हम जानते हैं। Buzzer एक प्रकार का स्पीकर है जो ध्वनि उत्पन्न करता है, यानी आपको इससे साउंड सुनाई देगा, आवाज़ें सुनाई देंगी। ठीक है, इसका उपयोग अलार्म, कंप्यूटर, प्रिंटर तथा अन्य इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स में ध्वनि उपकरणों के रूप में उपयोग किया जाता है। मतलब जहां पर आपको टोन या आवाज़ उत्पन्न करने की आवश्यकता होती है, ऐसे इलेक्ट्रॉनिक सामानों में buzzer का उपयोग किया जाता है। ठीक है, buzzer आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। इसमें कितने पिन्स होते हैं वो आप भी आप देख पा रहे होंगे। इसमें एक प्लस पिन होता है, एक माइनस पिन होता है। प्लस वाले पिन को हम किसी डिजिटल पिन से कनेक्ट करेंगे जो जीरो से तेरह नंबर्स पर किसी भी पिन से आप कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप पी डब्ल्यू एम पिन से नहीं कनेक्ट करते हैं तो उसकी जो टोन होगी, जो ध्वनि होगी, वो सिर्फ एक ही तरह की फ्रिक्वेंसी पे काम करेगा। अगर आप अलग-अलग तरह की फ्रिक्वेंसी पर या टोन पर आप इस buzzer को बजाना चाहते हैं तो आपको पी डब्ल्यू एम पिन का उपयोग करना पड़ेगा। ठीक है, तो कनेक्ट तो आप किसी से भी कर सकते हैं, लेकिन आपको तब टोन की वेरिएशंस नहीं मिलेंगे। अलग-अलग टोन के लिए आपको पी डब्ल्यू एम पिन ही उपयोग करना पड़ेगा। पी डब्ल्यू एम पिन तीन पाँच छः नौ दस ग्यारह, ये छः टोटल पी डब्ल्यू एम पिन होते हैं Arduino Uno में। तो किसी भी पी डब्ल्यू एम पिन से आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। पॉजिटिव वाला आपको पी डब्ल्यू एम पिन से कनेक्ट करना है और नेगेटिव वाला आपको जी एन डी यानी ग्राउंड पिन से कनेक्ट करना है। अब हम समझते हैं टोन function क्या होता है। यह function buzzer से ध्वनि उत्पन्न कराने के लिए उपयोग किया जाता है। तो इस function का उपयोग आप तब करेंगे जब आपको buzzer से साउंड्स उत्पन्न करना होगा, यानी जनरेट करना होगा। आसान भाषा में कहें, जब buzzer से आपको आवाज़ चाहिए तो आप इस function का use करेंगे। इस function को लिखना कैसे है, आप यहाँ सबसे पहले टोन function लिखेंगे, लोअर केस में ही रहेगा, ध्यान रखिएगा। फिर यहाँ पे आपको पिन बताना है। पिन क्या है? पिन है जिस पे buzzer कनेक्ट है, यानी buzzer का पॉजिटिव वाला टर्मिनल कनेक्ट है। फ्रिक्वेंसी क्या होता है? फ्रिक्वेंसी टोन की आवृत्ति है, हर्ट्ज में ये यूनिट होता है फ्रिक्वेंसी का। फिर ड्यूरेशन मतलब कितनी देर तक आपको उस टोन को बजाना है, ये मिली सेकेंड में होता है और ये ऑप्शनल है, मतलब लिखना कंपलसरी नहीं है। आप सिर्फ दो वैल्यूज़ को लिखकर टोन function का उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, noTone function क्या होता है? यह function buzzer की ध्वनि को बंद करने के लिए उपयोग किया जाता है, यानी टोन function जब आप use करेंगे तो वो आवाज़ करने लगेगा। noTone function का उपयोग आप जब आप करेंगे तो वो आवाज़ करना बंद कर देगा, यानी ये आवाज़ करने के लिए है और ये आवाज़ को बंद करने के लिए है। बंद करने के लिए आपको उस function में सिर्फ पिन नंबर बताना होता है, कौन से पिन वाला buzzer आपको बंद करना है, क्योंकि एक Arduino बोर्ड से एक से अधिक buzzer कनेक्ट हो सकते हैं, तो किसको ऑफ करना है ये बताने के लिए सिर्फ उसका पिन नंबर आपको बताना होता है। ठीक है, यहाँ पर भी लिखा हुआ है पिन, जो buzzer कनेक्ट है जिस पिन से वो पिन आपको बताना है। ठीक है, तो आपने टोन function को अच्छे से जाना, noTone function को अच्छे से जाना और buzzer को कैसे कनेक्ट करेंगे ये भी आप अच्छे से जान गए। अब चलिए हम प्रोग्राम में इसको use करके देखते हैं Arduino से कनेक्ट करके। ठीक है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मैं यहाँ पे ऑनलाइन एडिटर का use कर रहा हूँ ताकि आपको मैं प्रोटोटाइपिंग और कोडिंग दोनों एक साथ स्क्रीन पे दिखा सकूँ। ठीक है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक buzzer ले लेता हूँ। ठीक है, buzzer का हम उपयोग करने वाले हैं अपने इस कोड में Arduino से कनेक्ट करके। मैंने एक buzzer ले लिया है। हम पहले भी जान चुके हैं इसमें दो पिन होते हैं, एक प्लस और एक माइनस। प्लस वाला आपको किसी पी डब्ल्यू एम पिन से कनेक्ट करना होता है और नेगेटिव वाला आपको ग्राउंड पिन से कनेक्ट करना होता है। पॉजिटिव वाले का कलर थोड़ा मैं चेंज कर देता हूँ। ठीक है, तो ये हो गया पॉजिटिव जो नौ नंबर के पिन से कनेक्ट है और एक ग्राउंड है जो कि जी एन डी पिन से कनेक्ट है। सबसे पहले पिन सेट कर लेते हैं, पिन मोड function. Nine number के पिन पे buzzer लगा है, इसको एज ए आउटपुट सेट करेंगे। ठीक है, अब मुझे यहाँ पे स्पीकर से आवाज़ चाहिए तो मैं यहाँ टोन function use करूँगा। टोन function में सबसे पहले पिन बताते हैं, पिन नंबर है नाइन। फ्रिक्वेंसी बता देते हैं, मान लेते हैं फ्रिक्वेंसी है फिफ्टी। ठीक है, अब डिले function मैं use करने वाला हूँ, कितनी देर तक इसको बजाना है, मैं मान लेता हूँ इसको फाइव हंड्रेड मिली सेकेंड तक बजाना है, यानी आधे सेकंड तक। फिर noTone function का use करूँगा और इसमें सिर्फ पिन नंबर बताना होता है, तो नौ नंबर पे मेरा buzzer लगा हुआ है, तो नौ पिन नंबर है। फिर जब वो ऑफ हो जाएगा तो लास्ट लाइन होने के वजह से लूप function का पहला लाइन फिर से रन होने लगेगा, यानी वो बंद होगा फिर से वो स्टार्ट हो जाएगा। तो बंद होने में और स्टार्ट होने में थोड़ा समय लगे, इस वजह से मैं यहाँ पर भी एक डिले use कर लेता हूँ एक सेकंड का। ठीक है, तो अब आप देख पा रहे होंगे कि चार लाइन इस function के अंदर है और एक लाइन सेटअप function के अंदर है। रन करके इसको देखते हैं। इसकी फ्रिक्वेंसी थोड़ी कम कर देते हैं।
तो वो आधे सेकंड के लिए बज रहा है, फिर एक सेकंड के लिए वो ऑफ हो रहा है। अगर बजने का ड्यूरेशन कम करना है तो डिले को आप सौ कर दीजिए, ठीक है। अब वो थोड़े समय के लिए बज रहा है, लेकिन इंतज़ार वो लंबा कर रहा है। इंतज़ार का समय बढ़ाना है, यहाँ दो कर दीजिए। अब वो दो सेकंड के बाद ही आवाज़ करेगा, ठीक है। लगातार बजाना है, इस समय को भी कम कर दीजिए। तो अब इसको हम समझते हैं पहले। देखिए, सबसे पहले टोन function काम कर रहा है और वो नाइन नंबर पे लगे buzzer को दस की फ्रीक्वेंसी पर ध्वनि उत्पन्न करने के लिए कह रहा है। तो दस हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पर buzzer आपका आवाज़ करेगा। फिर वो कितनी देर आवाज़ करेगा ये डिले function द्वारा आप बता रहे हैं। तो डिले है सौ मिली सेकेंड का, तो सौ मिली सेकेंड तक वो buzzer आपका आवाज़ करेगा। noTone function नौ नंबर पर लगे हुए buzzer को बंद कर देगा, यानी वो उससे आवाज़ आना बंद बंद हो जाएगा। फिर सौ मिली सेकेंड तक का इंतज़ार किया जाएगा, फिर वो टोन function के द्वारा बजना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये आप समझ पा रहे होंगे कि किस लाइन को लिखने से क्या काम हो रहा है, ठीक है। तो इसको आप अच्छे से समझ लीजिएगा। इस video में बस इतना ही। आने वाले वीडियोस में हम बाकी टॉपिक्स को भी कवर करेंगे जो आपके ओ लेवल के प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।